हेलो दोस्तों स्वागत आपका फिर से हमारी यूट्यूब चैनल में आज हम बात कने वाले हैं ट्रेन नंबर 12462 के बारे में ये ट्रेन जोद्पु जंक्शन से ओल्ड दिल्ली जंक्शन के बीच में चलती है इस ट्रेन का ट्रेवल टाइम 10 गंटे और 15 मेंट का होता है इस ट्रेन द्वारा इस सफर में तैक की गई दूरी 618 किलो मेटर की होती है इस ट्रेन की एवरेज स्पीट 7 किलो मेटर परती गंटे की और मैक्सिमम परमिसेबल स्पीट 110 किलो मेटर परती गंटे की होती है यह ट्रेन सब्ता के सातों दिन चलती है यह ट्रेन सुपरफास टाइप की है जिसे की नोर्थ और वेस्टन रेले द्वारा चलाया जाता है इस ट्रेन में आपको फस्ट एसी, सेकंड एसी, थर्ड एसी, स्लीपर और जन्रल क्लास की सीटी अवेलेबल रहेंगी जिसमें की फस समय समय पर किया जाता है, इसलिए टिकट कटाने से पहले किराइगी जानकारिया विशसे, ले ले लें, यह ट्रेन जोजबुत जंक्शन से, सात बच के बंचै, और पैतालिस मिन्ट पे चलती है जो की गोटन पहुँचती है, आठ बच के चम्बालिस मिन्ट पे है गोटन स पहुंचती है, नो बज के 45 मिन्ट पे, डेगाना से वह नो बज के 48 मिन्ट पे निकलती है, और मकराना जंक्षन पहुंचती है, दस बज के 40 मिन्ट पे, दस बज के 41 मिन्ट पे निकलती है, और जैपूर जंक्षन पहुंचती है, बारा बज के और 50 मिन्ट पे, जैपूर से र मिट पे दोसा से एक बज के 45 मिट पे निकलती है और बांदिकोई जंक्षन पहुंचती है दो बज के 20 मिट पे बांदिकोई जंक्षन से दो बज के 22 मिट पे निकलती है और अलवज जंक्षन पहुंचती है तीन बज के 10 मिट पे अलवज से तीन बज के 13 मिट पे निकलती है और रेवाडी जंक्सर पहुंचती है, 4 बज के 35 मिंट पे, रेवाडी से यह 4 बज के 35 मिंट पे निकलती है, और पटोधी रोड पहुंचती है, 5 बज के 13 मिंट पे, पटोधी रोड से 5 पंदरा पे निकलती है, और घरी हरसाउ जंक्सर पहुंचती है, 5 बज के 30 मिंट पे, व पॉल दिल्ली जंक्सर पहुंचते हैं छे बच के 40 मिट पे तो दोस्तों ये थी ट्रेन नंबर 12462 के बारे में जानकारी जिसे की इंबंड़ 100 सुपरफास एक्सपेस के नाम से भी जान राता है ऐसी वीडियोस हम आपके लिए लाते रहते हैं तो बने रहे हैं हमारे चैनल प अजाए के लिए पाले के ले वर खबके लाते हैं